आप मेरे साथ सीख रहे हैं 11th standard का न्यूज सिलेबस ओके लाश्ट यह आया था यह मैच टू चाप्टा नमबर वन हमने स्काट किया था कॉंपलेक्स नमबर पिछले लेक्चर में आपने कॉंपलेक्स नमबर के पूरे बेसिक कंसेप्ट देखे थे मैंने बहुत अच्छे से क कोशिश की थी आपको हर एक चीज बताने की आज हम लोग स्टार्ट कर रहे है एक्सराइज 1.1 और 1.1 यह काफी लंबा एक्सराइज है इसको कंपलीट करने के लिए काफी ज्यादा लेक्चर लगेंगे इसके पहले मैं आपको बता दू अगर आपने इस चेप्टर का मेरा पार्ट वन वीडियो नहीं देखा तो वो जरूर देखो वीडियो देखना बहुत इंपॉर्टेंट है उसके अंदर पूरे बेसिक्स मैंने कवर किये हैं अगर आपको सारी चीज जानोगे सीख लोगे तो यह बहुत ही ईजी लगने वाला है आप लोगो तो चलिए स्टार यह सारी जिए करके एक सिंपली एक वैल्यू लेकर आना है इसका तो वह हो गया सिंपलीफिकेशन सिंपलीफाइज करना फर्स्ट में फर्स्ट पशेशन है तो यहां पर देखो कि रूट में निगेटिव नंबर से तो ऐसे नमबर्स को हम इमेजनरी नंबर बोलते हैं तो क यह हो गया रूट 36 रूट माइनस वन माइनस को अलग से रूट में कर लो यह हो जाएगा रूट 625 एड माइनस जो है रूट माइनस वन आपको एक बात पता है कि I is equal to root माइनस वन होता है याने रूट माइनस वन को हम लोग I consider करते हैं इमेजनरी नंबर तो इसलिए अब क् 16 यह हो जाएगा 4 और root माइनस 1 हो जाएगा I plus 3 root 25 तो यहाँ पर दो दो numbers के बीच में आपको into लगाना चाहिए 25 का square root 5 root माइनस 1 हो गया I plus 36 का square root 6 root माइनस 1 I minus 625 square root 25 root माइनस 1 याने I तो इस तरह से हो गया अब यहाँ पर देखोगे तो यह 4 I है plus 3 into 5 score simplify कर लो 4 I plus 3 5 15 I multiply कर दिया इनका 6 I में से 25 minus करोगे तो minus 19 I हो जाएगा क्योंकि यह दोनों देखो दोनों में I है अब यह भी देखो यहाँ पर 4 I plus 15 I so 19 I minus 19 I दोनों सेम आया 99 minus 99 जीरो तो जो solution है यह जो question है यह वापस से आपको लिखना चाहिए यह एक बार में बता रहा हूं किस तरह से final answer लिखना है next time से आप खोज से करेंगे exam में ठीक है exam में यह तरीका होता है आपको हमेशा final answer में question लिखना चाहिए और equal यह question है इसका value कितना है जीरो पर इसको आप highlight कर दोगे इस तरह से तो यह हो गया आपका solution जो first simplify question है उसमें first question इस तरह से solve करना है हाँ चलो next question देखते है second वाला next question देखते है next question है second 4 root minus 4 plus 5 root minus 9 minus 3 root minus 16 बहुत ही आसान है पहले question के जैसे ही करो आपको आ जाएगा equal दे दो सबसे पहले 4 यह root 4 रखो यहां से जो minus था उसको root में करके अलग कर दो similarly यह 5 into root 9 है अंदर का जो minus है वो minus 1 root में डाल दो similarly यह 16 है root कर दो minus है उसको root minus कर दो multiply करोगे तो 16 into 1 16 और minus का minus आजाएगा एक ही में आजाएगा हमने minus 1 को root के साथ अलग कर दिया है अब क्या करोगे तो यह 4 है root 4 मतलब क्या है 4 का square root 2 और root minus 1 मतलब i 5 root 9 मतलब 3 root minus 1 याने i minus 3 root 16 याने 4 into कर दो दो नमबर बाजू-बाजू में लिखो के multiply करना और यह हो जाएगा i अब देखो 4 2 जा 8 i 5 3 जा 15 i minus 3 4 जा 12 i चलो एक काम करते इनको पहले subtract कर लेते या तो पहले plus करोगे तो भी चलेगा plus 59 minus 12 i तो plus 3 i finally 8 i plus 3 i 11 i तो यह आगे आपका final answer कैसे लिखो के final answer को यह question पहले लिखना equal to 11 i box कर देना तो यह first question जो simplify करना था यहाँ पर दो question हमने कर लिए है copy कर लो इसको अगला question देखते है आगे देखते है question number two question number two के अंदर करना क्या है write the conjugates of the following complex number तो मैंने जो basic मेरा lecture था part one उसके अंदर आपको सिखाया है कि conjugate कैसे करना है यहाँ पर आप देखो कि total जो है approach 8 sub question से सब के conjugate निकालना है तो बहुत आसान होता है conjugate निकालना एक line में conjugate आ जाता है concept क्या है आपको बताना चाहूंगा कि अगर समझो a plus bi इस तरह से कोई complex number है complex number आपको बता है real number plus imaginary number होता है तो इनको मिला के complex number बोलते हैं तो इसके अंदर किसी का भी conjugate करना है तो जो imaginary part है उसका sign change करना जो imaginary part है जो i जिसमें होता है उसका अगर plus है तो minus कर देना और minus है तो plus कर देना यही concept है इसको जो real part है वो change नहीं करते हैं तो यहाँ पर देखो 3 plus i उसका conjugate लिखना आप लिखोगे its conjugate is its conjugate is 3 plus i का क्या जाएगा 3 जो i वाला part plus है तो minus कर दो हो गया बस यह answer है आगया 3 minus i है 3 minus i तो आप लिखोगे its conjugate is its conjugate is 3 minus i है तो 3 जो i वाला part minus है तो plus कर दो textbook में यह किसी किसी के i print में नहीं होगा तो यहाँ आई है देखो new edition में आएगा अब देखो हर स्वम के बाद आपको यह लिखना है its conjugate is ठीक है अब मैं वह नहीं लिखने वाला आप खुछ से लिखना हर बार यह लिखके फिर इसका conjugate लिखना मैं direct करता हूं इसका conjugate क्या आएगा देखो i किसमें इसमें तो इसका sign change करना minus root 5 और यह i क्या है root 7i यह minus से इसको plus कर दो हो गया यह conjugate यहाँ पर आप यह line लिखना its conjugate is फिर यह minus root इसमें i है क्या अभी दिख तो नहीं रहा है इसको convert करो यहाँ पर कर दो चलो equal minus root देखो यह root 5 और यह minus है तो क्या हो जाएगा root minus 1 minus को अले किया so minus root 5 और यह क्या हो जाएगा i अब actual में इसको i के form में convert किया now you will write its conjugate यह हर बार लिखना है मैं यहाँ लिखके दे रहा हूँ its conjugate is देखो i के पहले क्या sign है minus तो यह plus हो जाएगा root 5i यह जो minus था यह plus हो गया यहाँ पर इसका solution हो चुका है 5i its conjugate आप लिखो ऐसे a line 5i plus है देखो इसमा i है तो इसका sign change करना minus 5i हो गया यहाँ पर भी आप लिखो गया its conjugate is क्या जाएगा देखो i वाले को देखना root 5i i क्या है negative तो positive हो गया यह हो गया इसका conjugate अब यहाँ पर देखो root 2 plus root 3i यह क्या जाएगा its conjugate is root 2 देखो यहाँ पर root 3i है root 3i i जो term है imaginary वो यहाँ positive है तो minus कर दो बहुत ही आसान है simple है और 8 वाला देखो cos theta cos theta यह plus है i sin theta यहाँ पर i वाला जो imaginary part यह है वो positive था negative कर दो यहाँ क्या लिखोगे its क्या था conjugate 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 is तो यह जो its conjugate है हर बार लिखना है आपको और उसके बाद उसका conjugate लिख देना हो चुका इसको चलो screenshot ले लो या तो copy कर लो अगला देखते हैं अगला जो question है third question find a and b if तो यहाँ पर देखोगे first question देखे हैं हम लोग a2 plus 2b plus 2ai is equal to 4 plus 6i है यहाँ पर हमें जो a और b है ना उसकी value find करनी है तो कैसे करेंगे देखो यहाँ पर देखोगे यह complex number right hand side में एक real part है और एक imaginary part है इस तरह से तो same way से left hand side में भी आपको करना है कि यह जो imaginary part उसको अलग रखो और जो real part है उसको एक साथ रखो now comparing both side comparing comparing real and imaginary part imaginary parts आप real और imaginary parts को compare करो तो देखो यहाँ पर i के साथ क्या है six यहाँ यहाँ के साथ क्या है two is equal to six हो गया ya जो real number है वह क्या है a plus two b यह कीतना हो गैं इहां real number ए four उसको equal हो गया equation number one यह जो i के साथ two a है यहाँ का coefficient two a elaborate number यहाइ नमबर 6 आई, आई के साथ 6 है, तो यह equal हो गया, समझे, इसको 2 number दे सकते हैं, दोनों को solve कर दो answer आजाएगा, कैसे आएगा, देखो, यहाँ पर 2A is equal to 6 है, तो A कैसे आजाएगा, 6, 2 in 2 है, यहाँ है, तो divide हो गया, तो A is equal to 2, 3 is a 6, A आगया 3, अब यह जो A की value यहाँ रख दो, यहाँ पर A की value रखो, तो यह हो जाएगा, 3 plus 2B is equal to 4, A की जगा हमने क्या किया, 3 रख दिया, put value of A here, यह तो put A is equal to 3, अब A की जगा 3 आगया, तो यह 2B is equal to 4, 3 इस तरफ आए, तो minus 3, 2B, so 2B is equal to 4 minus 3, 1, so B is equal to 1, यह 2 into यहाँ है, तो divide by 2, तो आपको यहाँ पर B की value मिल गई, 1 by 2, A मिला 3, तो यहाँ पर आप solution लिख सकते हैं, इस तरह से, A is equal to 3, and B is equal to 1 by 2, तो यह आगया आपका answer, बहुत ही आसान है, इस तरह से इसके इंदर बहुत सारे sub-question है, सब को करना है, देखो यहाँ पर भी देखो, यहाँ पर right hand side में यह real part है, real part कैसे पहचानों कि जिसमें I नहीं होता न वो real part होता है, देखो इस तरह से याद रखना, A plus B I, जिसमें I है, यह imaginary part है, यह real part है, इस format में रखना है, complex number बोलते हैं, इन दोनों को मिला के complex number, इसमें I है क्या न है यह i, यह imaginary part, इसके जैसे है, और यह real part है, तो कैसे करोगे, एकदम ध्यान से दिखना, हम compare करेंगे, कैसे compare करेंगे, जो real part है, यह A इसको equal है, A minus B, इसको equal A है, इस तरह से, and, जो i के साथ क्या है, A plus B, i के साथ है, और यहाँ पर i के साथ क्या है, 5, सिर्फ equal करना है, यह पर भी लिखना समझे जो real part है उन real part को equal कर दो i के साथ जो है imaginary उसको एक साथ लिख दो equal करके अब value find करो देखो यह a है यह यहाँ पर देखो यह करोगे अगर so यह a अगर यहाँ पर आता है a यह यहाँ पर आता है तो minus a हो जाएगा और यह minus b उस तरफ गया तो plus b यहाँ तो क्या करो इस a को महा ले जाओ तो a minus a हो जाएगा दोनों तरह से वही आएगा a minus a 0 is equal to b that means b is equal to 0 आगया आपको जो b की value यहाँ मिल गए 0 है b अब यहाँ पर देखो यह जो a है इसको equation number 1 दे सकते हो 2 दे सकते हो यहाँ पर लिख सकते हो put b value 0 b 0 here so यहाँ जाएगा a plus b की value 0 रखा 5 so a is equal to a plus 0 a और यह 5 तो आपको a और b की value मिल चुकी है ठीक है अब यहाँ पर solution लिखना solution a is equal to 5 and b is equal to 0 हो गया यह 0 है बहुत ही आसान चलो इसको copy कर लो अगला देखते है next question देखते है 3rd के अंदर 3rd वाला और 4th वाला दोनों बताऊं का आपको तो यहाँ पर देखो कि a plus b into a multiply 2 plus i तो यहाँ पर i जो है bracket में आए हो यहाँ पर b plus 1 plus bracket 10 plus 2a i अब क्या करना होगा देखो इसको एक काम करो यह i अलग से नहीं है तो multiply कर दो तो यह a का multiply दोने में करो a into 2 2a a into i तो ai plus b into 2b plus b into i bi यहाँ पर b plus 1 है अलड़ी प्लस यहाँ पर है 10 10 plus 2a with i इसको ऐसे ही रखो ठीक है यह देखो यहाँ पर देखोगे तो यह real part है यह real part और यह imaginary part है तो वैसे इसके जैसे यहाँ भी करो i वाले को एक साथ रखो कैसे करो यह 2a plus 2b इसमें i नहीं है उसको एक साथ रखो यह ai और bi में i है देखो ai plus bi तो ai plus bi दोनों में जो i था वो common ले लो ठीक है और यहाँ पर क्या है b plus 1 और प्लस यहाँ पर 10 plus 2a i comparing real and imaginary parts क्या हो जाएगा देखो यहाँ पर अगर इसे करते तो यह देखो यह 2a plus 2b 2a plus 2b is equal to b plus 1 2a plus 2b is equal to b plus 1 and यहाँ पर जो i के साथ है a plus b is equal to i के साथ क्या है 10 plus 2a क्या किया मैंने देखो यहाँ पर starting में a plus bi इस format नहीं था real plus imaginary यहाँ पर था यह था देखो right and z यह real है इसमें आई नहीं है तो real है और इसके साथ i है हमको हमेशे याद रखना है कि a plus bi format होना चाहिए तो यह real number a और यह image नहीं बट यहाँ नहीं था तो इसको हमने 2a plus b is equal to 10 a minus 2a minus a plus b is equal to 10 यह आ चुका है यहाँ भी करो 20 तरफ आया तो 2a plus 2b 20 तरफ आया तो minus b is equal to 1 so 2a plus 2b minus 1b 1b is equal to 1 so this is equation number 1 this is equation number 2 दो equation है दोनों को solve करना पड़ेगा जैसे 10th में आप करते थे न वैसे ही करो तो simultaneously solve करो आपको answer आ जाएगा यहाँ पर देखो यह plus b और plus b है तो subtract कर देखे subtracting equation 2 from 1 यह 2 को 1 से subtract करो तो 2a तो ऐसे कर सकते है 2a plus b is equal to 1 10th का method यहाद कर रखो minus a plus b is equal to 10 so whenever you will subtract subtract करेंगे minus का plus हो जाएगा plus का minus plus का minus sign will change तो plus b minus b will cancel 2a plus 1a so 3a is equal to 1 minus 10 तो minus 9 so a is equal to minus 9 upon 3 9 को 3 से अगर divide किया so 9 upon 3 is 3 और यह minus यहाँ पर आ जाएगा इस तरह से तो यह हो गया आपका a is equal to minus 3 okay now a is equal to minus 3 अब a की value कहीं पर भी put कर दो चलो यहाँ पर रख देते a की value यहाँ पर रख देते हैं from 2 1 में रखोगे तो भी चलेगा 1 या 2 कहीं तो put करो minus a a is what minus 3 a की जगह पर minus 3 रखा plus b is equal to 10 so minus minus plus 3 plus b is equal to 10 so b is equal to 10 3 उस तरफ गया तो minus 3 b is equal to 10 minus 3 is 7 यहाँ गया आपका b का answer तो हमें क्या लाना था यहाँ पर find a and b करना था आपको a मिल गया b मिल गया अभी question number 1 किया 2 किया जो काफी आसान था question number 3 में आपने देखा कि compare करने के बाद भी 2 equation आगे 10th में जो आपने सीखा था linear equation in 2 variable वो chapter का use किया हमने concept का and उसको simultaneously simplify कर दिया ठीक है तो इसी तरह से ऐसे questions को करना चाहिए इसको copy करना लेकिन इसके पहले आगे fourth वाला भी question देख लेते क्या है देखो a b i is equal to 3a minus b plus 2l i तो यहाँ पर देखो real part नहीं है तो 0 ले लो only imaginary part है a b i कैसे पता चला देखो यह i है ना तो i है मतलब imaginary है तो उसके साथ कोई जैसे यह i वाला part है यह a है नहीं तो उसके जगा 0 ले सकते हो तो याद रखो concept is equal to यहाँ पर i देखो सिर्फ इसमें है यह real part हो गया 3a minus b यह real part हो गया plus 12 i यह imaginary part हो गया जो 0 is what 3a minus b and जो यहाँ पर i के साथ a into b है यहाँ क्या है 12 अब कैसे करेंगे देखो यहाँ पर minus b इस तरफ आएगा तो plus b 0 गट गया minus b आए तो plus b is equal to 3a so b is equal to 3a तो अब यह जो है न b is equal to 3a इसका use करो यहाँ पर so a b की जगा पर 3a रख दो b की जगा पर 3a रख दो b a into b यह a into b a into 3a is equal to 12 आगया कितना है 12 अब यहाँ से scroll करोगे तो 3 into a into a a square और यह 3 यहाँ लेके जाओ तो यह क्या होगे 12 upon यह 3 into है यहाँ पर divide हो गया so a square is equal to 12 upon 3 4 so a is equal to square उस तरफ गया तो square root जब भी square root लेते plus minus में answer आता है so answer will be plus or minus so a is equal to plus or minus 4 का square root 2 so आपको a की value मिल चुकी है यहाँ से ठीक है इस equation से अब a की value मिल गई तो अब b की value find करो कैसे करोगे b is equal to b is equal to 3 a की value क्या आई है plus or minus 2 okay so b is what 3 2's are 6 और sign ऐसे रखो plus minus हो गया so plus minus 6 आया so यह आ चुक है so you can write finally solution in every question solution a is equal to plus or minus 2 and b is equal to plus or minus 6 हो गया बहुती आसानी से हमने कर लिया question no.3 में 4 sub questions हो चुके है और भी कुछ sub question है वो भी बदा देता हो थोड़ा सा अलग trick से करना है उसको आगे देखो अभी question no.3 के अंदर 5th और 6 दो और sub question इसको कर लेते है अभी तो 5th question क्या है देखो 1 upon a plus i b is equal to 3 minus 2i क्या करते देखो हम है ना यहाँ पर conjugate से multiply करेंगे जब भी one upon ऐसे कुछ आता है तो conjugate से multiply कर सकते हो तो क्या कर सकते conjugate से multiply हैं तो यहाँ पर सबसे पहले तुम अब लूँगा कि दोनों को इन्वर्ट रिंडे कर दो यह हो जाएगा वन अपन हो जाएगा a plus i b वन अपन का उल्टा हो गया यह इसके बाद क्या कर रहे यह वन अपन हटाने के लिए अच्छा यह मैंने यहां क्य इसको क्या करो conjugate से multiply हो क्या होता है 3-2i into अभी देखा था ना question number 2 में कि 3-2i है ना इसका conjugate minus का plus होता है 3 plus 2i जो आई वाला term है यह negative है तो positive कर देना 3 plus 2i इस तरीके से तो यह तो रहे से रहेगा a plus i b यहां जो answer आएगा यहां पर आपको पता है a minus b और a plus b का multiply करेंगे तो क्या आता है यहां पर a minus b और a plus b होगा तो conjugate क्या होता है जिसे 3-2i है तो आई वाला जो term है वह minus है इमेंजरी डम तो प्लस कर सके ऊपर नीचे multiply करना यह बहुत important step है यही step पूरे chapter में बार-बार अभी यूज होने वाला आगे एक दम ध्यान से देखो यह 1 का इनका multiply करने के बाद a minus b into a plus b होता है a square minus b square यहां पर हो जाएगा यह 3-2i 3 plus 2i तो a square मतलब 3 square माइनस यह जो 2i है इसका square यह जाएगा a plus ib is equal to यह उपर तो है 3 plus 2i यह 3 square हो जाएगा 9 minus 2 का square 4 और यह हो जाएगा i square आपको पता होना चाहिए i square जो होता minus 1 होता है यह याद रखना side में लिख सकते हैं यहां पर so a plus ib is equal to 3 plus 2i upon 9 minus 4 यह i square है उसकी जगा minus 1 रखना therefore a plus ib is equal to 3 plus 2i upon 9 minus 4 into minus 1 plus 4 यह आच चुका है आगे देखो a plus ib is equal to इसका continuation part है 3 plus 2i इसको 3 plus 2 5 मत कर देना because इसके पास i है इसके पास i नहीं है तो उसको ऐसी ही रखना 3 plus 2i वो add नहीं होगा 9 plus 4 add हो जाएगा यह हो जाएगा 13 लेकिन हमें तो a plus b ib में b और a की value find करनी है एक काम करना इसके बाद a plus ib is equal to यह 13 को दोनों के निचे लिखो 3 upon 13 plus यह क्या बजाएगा 2 upon 13 और i अब देखो यह real part जो है वो a है इसके साथ i नहीं है देखो यह real part a है और इसको equivalent 3 upon 13 है इसमें भी i नहीं है imaginary part b है b i के साथ b है यहां i के साथ क्या है 2 upon 13 है वो imaginary part है so comparing comparing real and imaginary parts इस तरह से हर बार यह dialogue याद रखो on both side लिखो के तो भी चलेगा so a a का value कितना है a पहले था तो 3 upon 13 आया and जो i के साथ b है b तो b का value क्या है 2 upon 13 आया okay so यह इस तरह से हो गया आपको a और b की value मिल गया अभी मैं इस question number 3 में जितने भी question कर रहा हूं सब अपने आप में थोड़ा थोड़ा आगे यहाँ पर upon में था ratio में था तो मैंने उसको किस i b into 1 plus i sixth question हम लोग कर रहे है 2 plus i दिया हुआ है तो यहाँ पर i i दो बारे multiplication है तो आप एक काम करो multiplication करो यह जो a है इसका multiply पहले दोने में कर लो फिर i b का multiply दोने में करना a का multiply 1 में किया तो a plus a into i a i फिर i b का multiply 1 में हुआ तो i b फिर i b into i तो i i i square और b यहाँ पर 2 plus i है simplify करते जाओ देखो यहाँ पर यह a है plus a i plus i b को b i लिख दो plus i square क्या होता यहाँ से i square minus 1 यह minus 1 हो जाएगा तो यह plus minus minus हो जाएगा यह minus 1 into plus minus 1 into यह b आ गया is equal to 2 plus i अब क्या करो जो जिसमें i नहीं है उसको पहले रखो जैसे यह a इसमें i नहीं है इसमें b i नहीं है so a minus b एक साथ रखा plus यह जो a i plus b i दोनों में i है दोनों का i common दोनों का i common यह minus b को एक साथ रख दिया इन दोनों का i common यहाँ पर आगे 2 plus i now again you will write comparing real and imaginary parts पॉंसी लाइन है देखो यह वाली लाइन आप यहाँ पर repeat करो अब देखो यह real part है इसमें i नहीं है तो यह real part है यहाँ भी real part है और यह imaginary part है यह imaginary part है a plus b यहाँ i के साथ कुछ नहीं है तो वन है तो अभी आपको दो equation आ गए बिल्कुल 10th में जो simultaneous equation solving था आपका उस तरह से कर डालो इसको equation number 1 दे सकते है equation number 2 दे सकते है यहाँ plus b यहाँ minus b है तो ऐसे में यहाँ आदारा आपको adding करते थे adding equations 1 and 2 and direct add करते थे इतना लिखने के जरूरत नहीं होती equation के निचे equation 10th में जैसे किया था इतना दिखाने के जरूरत नहीं हो करो 11th में आगया बड़े हो गए so a plus a 2a minus b plus b 0 2 plus 1 3 तमझ में है a और a 2a minus b plus b cancel equal के बाद 2 equal के बाद 1 equal के बाद 2 plus 1 3 so a is what 3 upon 2 so you got the value of a a की value आ गई इस a की value को आप substitute करो किदर करना चाहोगे चलो 2 में करते प्लस वाला है 1 में करोगे तो भी चलेगा from 2 so a a की जगा पर 3 upon 2 लिखना plus b is equal to 1 so in the next step b की value कैसे find करोगे देखो 3 upon 2 है उस तरफ जाएगा तो 1 minus 3 upon 2 so यहाँ पर 1 cross multiply b is equal to 2 1s are 2 minus 1 3s are 3 upon 1 2s are 2 so b is equal to 2 minus 3 याने minus 1 upon 2 so you got the value of b also and value of a also finally you will write solution just like this a की value और b की value एक सब solution करके लिख दो देखो कितना आसान है a और b की value find करना हर एक question में तरीका लगा यहाँ division दिया था 1 upon यहाँ multiplication दिया था कोई बात नहीं आप solution करते जाओ application division 10th का जो concept यूज करते जाओ जरूर आएगा सबसे पहले तो आप यहाँ से copy कर लो इसको okay screenshot ले लो तो देखा students बहुत ही आसान है यह chapter जो complex number है हमने start कर दिया है आपको basic मैंने सिखाया था जरूर देख लो अगर आप यहाँ तक देख चुके हो लगातार सीरीज में देखो पहले पार्ट वन देखना मेरा फिर यह जो पार्ट टू वीडियो है आज का इसके साथ ही आप देखते रहो पार्ट 3 पार्ट 4 सीरीज में देखते रहो simple से complex तक ले जाओंगा known से unknown तक लेके जाओंगा आपको यह chapter बहुत easy करके सिखाओंगा ठीक है अभी आपको बता दू कि इस चैनल पर दिनेश सर लाइव स्टेडी चैनल पर 11 और 12 का 90% syllabus complete हो चुका है अभी तक 11 के अंदर मैंने सारे chapter सिखा के रखे हुए हैं सिर्फ complex नंबर यह बाकी था यह अभी मैं complete कर रहा हूं और एक probability करके chapter है जो मैं complete करने वाला हूं पूरा जो नया syllabus last year यह आया था मैं last year से पूरे syllabus को complete कर रहा हूं इस साल 12 का जो नया syllabus है वो भी मैंने approximately 13 chapter complete कर दी है तो आप के लिए अगले साल का भी tension finish है चानल पर पहली बार आए हो और लग रहा है कि useful channel है बहुत ही काम का channel है तो channel को subscribe जरू कर लेना और सिर्फ अपने आप तक ही नई इस channel को अपने दोस्तों तक share करो तक ही सबको फाइदा मिले सभी लोग घर बैटे सीख सके हैं ओके और हर एक व चर्में बाई अव्रीवन